Ayurveda Home Care में आपका स्वागत है। बिजी शेड्यूल और भागम भाग के चलते कई बार लोग सुबह का नाश्ता मिस कर देते हैं। वजन घटाने की कोशिश करने वाले लोग भी कई बार ये सोचकर breakfast छोड़ देते हैं कि इससे वो कैलोरी इनटेक कम कर सकेंगे, लेकिन ये गलती आपकी हेल्थ को नुकसान पहुंचा सकती है। सुबह का नाश्ता या breakfast दिन का सबसे महत्वपूर्ण खाना होता है। इसे कभी भी स्किप नहीं करना चाहिए। नाश्ता दिन के दूसरे मील की अपेक्षा स्वस्थ और महत्वपूर्ण माना जाता है। सात आठ घंटे की नींद के बाद ये पहला भोजन होता है और इसलिए इसकी अहमियत और भी बढ़ जाती है। आप नाश्ते में क्या खाते हैं, इसका असर सारे दिन की क्रियाकलापों पर पड़ता है। स्वस्थ नाश्ता आपके शरीर को ऊर्जा देता है। अगर आप नाश्ता नहीं करते हैं तो मजबूरन आपके शरीर को टिश्यूज से ग्लूकोज लेना पड़ता है। इससे आप लंच तक कमजोर और आलसी महसूस करते रहते हैं। वैज्ञानिक दृष्टिकोण से देखा जाए तो खाली पेट रहने से पेट में जो पाचन रस उत्पन्न होते हैं उनसे एसिड बनने लगता है। इस एसिड से हमारी आंतों को तो नुकसान पहुंचता ही है, साथ ही हम कमजोर भी होने लगते हैं। एसिडिटी की प्रॉब्लम बढ़ती है और ये प्रॉब्लम अगर लंबे समय तक बनी रहे तो अल्सर भी हो सकता है। अगर आप सुबह का नाश्ता नहीं लेते हैं तो इसका असर आपके मेटाबॉलिज्म पर पड़ता है। breakfast से आपके शरीर को मेटाबॉलिज्म मिलता है और आप काम करने के लिए सक्रिय हो जाते हैं। जो लोग सुबह का नाश्ता करते हैं उनका मेटाबॉलिज्म सही रहता है। नाश्ता छोड़ने से मोटापा बढ़ने का खतरा बढ़ जाता है और ये वजन घटाना मुश्किल कर देता है। जब आप नाश्ता छोड़ते हैं तो पूरे दिन आपको कुछ न कुछ खाने का मन करता रहता है। इससे फैटी और शुगर से भरपूर आहार लेने की इच्छा भी बढ़ जाती है, जिससे आपका वजन बढ़ सकता है। दिन के पहले भोजन के रूप में breakfast ब्लड शुगर को नियंत्रित करने में मदद करता है। जब कोई व्यक्ति अपना नाश्ता छोड़ता है तो ब्लड शुगर का स्तर काफी कम होता है, जिससे परिणाम स्वरूप रक्तचाप का स्तर बढ़ जाता है और सिर दर्द को ट्रिगर करता है। इसलिए यदि आप सिर दर्द को दूर रखना चाहते हैं तो सुनिश्चित करें कि आप अपना नाश्ता जरूर खाएं। साथ ही इससे स्ट्रोक सहित पुरानी कार्डियोवास्कुलर स्वास्थ्य स्थितियों के विकास का जोखिम भी बढ़ जाता है। नाश्ता न करने से आपको ध्यान केंद्रित करने में परेशानी आती है। कई बार हालत ये हो जाती है कि आप खुद को बीमार महसूस करने लगते हैं। नाश्ता ना करने से आपका शरीर और दिमाग दोनों बीमार महसूस करते हैं। ऐसे में आप काम की ओर ध्यान नहीं लगा पाते। नाश्ता ना करने से बॉडी में थकान, आलस और सुस्ती हो सकती है। ऐसे में चिड़चिड़ापन बढ़ाने वाले हार्मोन्स का लेवल बढ़ जाता है, जिससे मूड भी बिगड़ता है। महिलाओं पर किए गए एक रिसर्च के मुताबिक जिन महिलाओं को नाश्ता न करने की आदत होती है, उनके अंदर टाइप टू डायबिटीज विकसित होने के अधिक खतरे दिखाई देते हैं। नाश्ता आपके ब्लड शुगर को स्वस्थ तरीके से नियंत्रित करने में मदद करता है, इसलिए आपके समग्र स्वास्थ्य के लिए नाश्ता महत्वपूर्ण है।
अगर आपको हमारे नुस्खे पसंद आ रहे हैं तो देखते रहिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल। धन्यवाद।